तो हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं घर का जो आगे का जो पोर्च होता है दोस्तों, उसमें लाइट फिटिंग के लिए दोस्तों पॉइंट डाला गया है, तो वायर किस प्रकार से डालेंगे तो इस वीडियो में आपको मैं कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों मेरा नाम है सरवर आलम और SA Electricals Channel पे आप लोगों का वेलकम है। तो चलिए दोस्तों देरी ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों वायर डालना देख सकते हैं, इस कोने से हम स्टार्ट किए हैं और यहाँ पे वायर आया है, उसके बाद इस वाले बॉक्स में आया है, ठीक है। अब यहीं से इस वाले बॉक्स में जाएगा, यानी जितना हमारा आगे का जो पोर्च में लाइट का पॉइंट दिया गया है, ठीक है, हमें वायर डालना है, ठीक है दोस्तों। तो जितना हमारा लाइट रहेगा एक ही स्विच से रहेगा, क्योंकि एरिया ज़्यादा है दोस्तों, कई बंडल वायर लग जाता। लेकिन हम दोस्तों क्या करेंगे कि लूपिंग करेंगे, यानी एक ही स्विच से इसको एक ही बार सारा जलेगा। पार्टी के डिमांड के अनुसार ये काम किया जा रहा है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से वायर हम डाल देंगे और वहाँ पे जो बंदे हैं स्टील वायर को खींच रहे हैं, देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से वायर जो है हमारा आसानी से चला जाएगा। अब आपको क्या करना, वायर थोड़ा यहाँ पे बड़ा ही रखना है, ठीक है, क्योंकि लूपिंग होगा हमारा यहीं से, ठीक है। यहाँ पे हमारा जब लाइट लगेगा तो वायर हमारा लूपिंग होगा। अब यहाँ से दोस्तों देख सकते हो लास्ट कोने तक हमें ले जाना है और देख सकते हैं दोस्तों कितना हाइट पे हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। अब इस वाले बॉक्स से हमारा स्टील वायर जाएगा दूसरे बॉक्स में जो कोने पे हमारा है, ठीक है। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से हमारा जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे। अब यहाँ पे सीढ़ी लगा के दोस्तों हम चढ़ेंगे। दोस्तों देख सकते हैं कितना मुश्किल से आपके लिए मैं वीडियो बनाता हूँ और वीडियो को आप लाइक नहीं करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों अब यहाँ पे हमारा स्टील वायर इस बॉक्स में आ गया है और वायर हम खींच लेंगे। देख सकते हैं इस प्रकार से जितना वायर हमें चाहिए उतना वायर हमें खींच लेना है। देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से बहुत ही खतरनाक है दोस्तों। देख सकते हैं नीचे अगर बंदा पकड़ा ना रहे, अगर सीढ़ी दोस्तों इधर उधर चला जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा, कहीं चोट वगैरह लग जाएगी। आप लोग काम कीजिएगा तो सेफ्टी से कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद लास्ट तक हमें वायर ले जाना है, तो इसी प्रकार से फटाफट हम वायर ले जाएंगे, देख सकते हैं। तो दोस्तों वायर हमने एक्स्ट्रा वायर खींच लिया था, ठीक है। अब इस साइड से देख सकते हैं वायर हम खींच लेंगे जो बड़ा रहेगा। अब यहाँ पे वायर हम खींच लिए हैं, देख सकते हैं यह हमारा परफेक्ट तरीके से यहाँ पे वायर आ चुका है। और यहाँ पे भी देख लीजिए, ठीक है, इसे हमें डबल करके बांधना रहेगा। यहाँ पे इस प्रकार से हम बांध लेंगे क्योंकि हमारा जो लाइट है लूपिंग है, ठीक है, वायर जो है लूपिंग करना है लाइट टू लाइट, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों वायर थोड़ा बड़ा रख के हम इसको अच्छी तरीके तो इस वायर को हम बांध देंगे, देख सकते हैं इस प्रकार से बांध लिए हैं। अब जो हमारा एक्स्ट्रा वायर है, ठीक है, यहाँ पे बांधने के बाद एक्स्ट्रा वायर है, इसको हम खींचेंगे, देख सकते हैं। अब उस साइड में हमारा जो बॉक्स है कोने पे, वहाँ तक हम खींच लेंगे। ये एक्स्ट्रा वायर हम देख सकते हैं खींच ले रहे हैं। अब यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों, ठीक है। अब इस प्रकार से अगर एक्स्ट्रा वायर है तो आपको खींच लेना है, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे भी देख सकते हैं हम खींच लिए। अब यहाँ से हम वायर डालना शुरुआत किए थे, अब वायर हम बराबर में यहाँ पे जितना चाहिए हम उसको कट कर लेंगे, देख सकते हैं। अब उसके बाद दोस्तों इन वायर को बांध देंगे, लाइट फिटिंग जब होगा तब हम connection वगैरह करेंगे। अब दोस्तों हमारा आगे का जितना हमारा पोर्च में वायर डालना था, जितना लाइट में हमने वायर डाल दिया है, ठीक है दोस्तों। अब हमें स्विच बोर्ड तक ले जाना है वायर को। अब यहाँ पे आप देख लीजिए वायर हमने डाल दिया है, हमारा जितना बॉक्स है, ठीक है, कंसील्ड बॉक्स है, हमने वायर अच्छी तरीके से यहाँ पे लगा दिया है, देख सकते हैं पोर्च में, ठीक है। ये जो लाइट हमारी जलेगी एक ही साथ जलेगी, एक ही स्विच से हमारा जलेगा, क्योंकि अगर अलग-अलग दोस्तों हम करते तो कई बंडल वायर लग जाता और पार्टी का ज़्यादा नुकसान हो जाता। आगे का जो पोर्च है लाइट हमें बराबर जलाना ही है, तो इसलिए दोस्तों हमने वायर की लूपिंग किया है, देख सकते हैं लाइट के लिए, और एक एम एम की वायर हमने यहाँ पे यूज किया है। अब यहाँ पे आप देख लीजिए तो टोटल वायर हमने डाल दिया है आगे का जो पोर्च में लाइट का पॉइंट दिया गया था। अब यहाँ पे आप देखेंगे इस वाले बॉक्स से दोस्तों हमारा जो वायर जाएगा स्विच बोर्ड तक, ठीक है, क्योंकि हमें ऑन ऑफ करने के लिए तो वो स्विच बोर्ड तक वायर ले जाना ही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे स्टील वायर डाले हैं, देख सकते हैं। अभी स्टील वायर हमारा यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा मेन बोर्ड रहेगा, यहाँ पे हमारा स्टील वायर आ चुका है और इस वाले बोर्ड से हमारा लाइट जो है ऑपरेट होगा, ठीक है दोस्तों। अब क्या करेंगे यहाँ पे दोस्तों हम देख सकते हैं हम वायर बांध देंगे, इसमें हमारा ये एक एम एम की वायर है रेड ब्लैक, ठीक है। और आगे के जो पोर्च में हमने बाकी वायर डाले हैं वो रेड और येलो हमने डाला था, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये वाला जो वायर है हम बांध लेंगे, अच्छी तरीके से टेप लगा देंगे और स्टील वायर हम खींच लेंगे, देख सकते हैं इस प्रकार से हमें खींच लेना है। देख सकते हैं दोस्तों कितना सावधानी से काम किया जा रहा है। अब यहाँ पे स्टील वायर हम खींचेंगे, वायर हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम इसको connection कर देंगे, यानी ज्वाइंट कर देंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो रेड जो है हमारा फेस की वायर है, ठीक है, और ब्लैक हमारा न्यूट्रल है। अब बात करें यहाँ पे देख सकते हैं येलो कलर का, येलो कलर को हम न्यूट्रल बना दिए हैं, रेड हमारा फेस ही रहेगा, ठीक है। अब जब लाइट आएगी तो हम इसको लगाएंगे, connection करेंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे आप देख लीजिए ये जो वायर हमारा स्विच बोर्ड तक आया हुआ है, ठीक है। अब ये जो वायर है हमारा ये स्विच बोर्ड में connection हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि आगे का जो हमारा घर का पोर्च होता है, पोर्च में लाइट का पॉइंट दिया रहता है, तो वायर किस प्रकार से डालते हैं, ठीक है। अगर आपको लूपिंग करना है तो इस प्रकार से आप वायर डाल सकते हैं। अगर आपको सेपरेट सेपरेट डालना है तो दोस्तों आपका वायर ज़्यादा लगेगा, ठीक है। तो पार्टी के अनुसार काम किया जाता है। इस तरह से आप देख सकते हैं वायर मेजरिंग किए हैं और कट कर लिए हैं और इस वाले वायर को हम देख सकते हैं इस बोर्ड तक लाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको नॉलेज मिल गया होगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।